नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम, मां भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय नमः। प्रिय मित्र साथियों, मनोभावों को शांत और सहज भाव में व्यक्त करें तो कैसी भी बिगड़ी बात होगी वो बन जाएगी। जो आपके मन, मन के भाव है उसको शांत और सहज भाव से व्यक्त करिएगा, बिगड़ी बात बन जाएगी। कार्य व्यवहार में क्यों को क्यों नहीं में बदलने की कला सीखिए। सकारात्मक सोच हमेशा प्रगति की ओर ले जाती है, जरा अपनाइएगा, अवश्य जीवन की सफलता की डोर आपके हाथ में रहेगी। नमो नारायण। प्रिय दर्शकों, मित्रों और साथियों, हाजिर हूं आपके सामने मकर राशि का जनवरी 2022 का मासिक राशिफल लेकर। जनवरी दो, 2022 का महीना मकर राशि वालों के लिए कैसा रहेगा, वीडियो लेकर मकर राशि वालों के सामने हूं और सभी मकर राशि के भाई बहनों को साल 2022 की daati maharaj की ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनि भगवान के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। ये जनवरी महीने का राशिफल है 2022 का। लेकिन मकर राशि वालों से कहना चाहता हूं कि 2022 साल आपके लिए कैसा रहेगा, पूरे विवरण के साथ ये वीडियो gurumantra with daati maharaj पर आपको मिल जाएगा, देखना नहीं भूलें। किस तारीख को आपका जन्म हुआ और आपका मूलांक क्या है और मूलांक के हिसाब से 2022 कैसा जाएगा, ये वीडियो भी gurumantra with daati maharaj पर है। मित्रों साथियों, गणित की गणनाओं के अनुसार आने वाले ये सात साल परिवर्तन का संकेत दे रहे हैं और आने वाले इस परिवर्तन में आपका जन्मांग, आपके जन्मांग में विराजमान ग्रह आपको अनुकूल फल प्रदान करे। सदा खुश रहो, एक प्रोग्राम लेकर gurumantra with daati maharaj पे आ रहा हूं जो आपके लिए बहुत अनुकूल रहेगा। ये प्रोग्राम आपका हर दिन ग्रह गोचर के हिसाब से संतुलित जीवन आपको प्रदान करेगा। इसके साथ ही बहुत से मित्रों ने कहा, साहब आप जन्मदिन की बधाई तो देते हैं, लेकिन जन्मदिन की बधाई और सालगिरह पर हम कोई ऐसा उपाय क्या करें कि हमारा साल सुकून और शांति से बीते। तो ये भी दो मिनट का वीडियो gurumantra with daati maharaj पर आपको मिलेगा। नमो नारायण। बात करते हैं जनवरी महीने का फलादेश कैसा रहेगा जनवरी का महीना, लेकिन उससे पहले जनवरी महीने का मकर राशि वालों के लिए ग्रह योगायोग। मकर राशि वालों के लिए जनवरी माह के प्रारंभ में राशि अधिपति शनि बुध के साथ स्वराशि मकर में लगन भाव से संचरण कर रहे हैं। चौदह जनवरी को बुध मकर राशि लगन भाव में वक्री होंगे। 17 जनवरी को बुध अस्त होंगे और 29 जनवरी को बुध पुनः उदय होंगे और 19 जनवरी को शनिदेव अस्त होंगे। सूर्य वक्री शुक्र के साथ धनु राशि द्वादश भाव में। 14 जनवरी को सूर्य मकर राशि लगन भाव में संचरण करेंगे। 5 जनवरी को शुक्र अस्त होंगे। 12 जनवरी को शुक्र पुनः उदय और 29 जनवरी को शुक्र धनु राशि द्वादश भाव में मार्गी होंगे। चंद्रमा मंगल और केतु के साथ वृश्चिक राशि ग्यारहवें भाव में। 16 जनवरी को मंगल धनु राशि बारहवें भाव में संचरण करेंगे। बृहस्पति पूरे माह कुंभ राशि दूसरे भाव में संचरण करेंगे। राहु वृषभ राशि पंचम भाव में। 16 जनवरी तक राहु की पूर्ण सप्तम दृष्टि मंगल और केतु पर रहेगी। मंगल की चतुर्थ दृष्टि बृहस्पति पर रहेगी और 14 जनवरी तक राहु सूर्य शुक्र के साथ षडाष्टक संबंध में रहेंगे। यह है जनवरी महीने का ग्रह योगा योग मकर राशि वालों के, और इसी आधार पर जनवरी महीने का मैंने फलादेश लिखा है। इन ग्रह योगायोगों का मकर राशि पर क्या प्रभाव रहेगा, सबसे पहले एजुकेशन और कैरियर पर बात करेंगे। मकर राशि वालों के लिए जनवरी का महीना शिक्षा के दृष्टिकोण से परिश्रम की अधिकता का संकेत दे रहा है। शिक्षा में सफलता के लिए मकर राशि वालों को जनवरी के महीने में कड़ी मेहनत और परिश्रम करना पड़ेगा, तभी सफलता मिल सकती है। शिक्षा संबंधी मसलों में थोड़ा डिले हो सकता है, क्योंकि लग्न शनि लगन भाव से संचरण कर रहे हैं और शनिदेव की जो गति है थोड़ा सा धीमे है। शनिदेव की तीसरी दृष्टि तीसरे भाव पर है, इसलिए मेहनत अधिक होगी। तो जनवरी का जो महीना है शिक्षा के दृष्टिकोण से थोड़ा सा परिश्रम और मेहनत का संकेत है, लेकिन परिश्रम और मेहनत का पूर्ण फल आपको प्राप्त होगा, ऐसा नक्षत्र गणना कह रही है। विद्यार्थियों और युवाओं से कहूंगा कि जनवरी के महीने में एजुकेशन और कैरियर के मामले में थोड़ा संवेदनशील रहना बहुत जरूरी है। पढ़ाई पर अपना ध्यान केंद्रित करना बहुत जरूरी है, कैरियर पर अपना फोकस रखना बहुत जरूरी है। सब्जेक्ट को समझने के लिए मेहनत तो करनी पड़ेगी। पंचमे शुक्र की बारहवें भाव पर स्थिति शिक्षा संबंधी कार्य में उठापटक और रुकावट का संकेत दे रही, तो सावधानी है भाई। खासतौर पर प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करें विद्यार्थियों को इस महीने पहले से अधिक मेहनत करनी होगी। मंगल ग्यारहवें भाव लाभ स्थान में स्वराशि वृश्चिक में संचरण कर रहे हैं, सप्तम दृष्टि से पंचम भाव को देख रहे हैं, तो परिश्रम, मेहनत और कड़ी जो आप संघर्ष करें उसके परिणाम बहुत अच्छे रहेंगे, लेकिन मेहनत करनी पड़ेगी। लेकिन मंगल के प्रभाव से मेहनत का पूर्ण फल आपको प्राप्त होगा। 16 जनवरी से लेकर माह के अंत तक शिक्षा और कैरियर के दृष्टिकोण से मकर राशि के विद्यार्थियों के लिए लाभ और सफलता का संकेत नजर आ रहा है। सफलता मिलेगी, लाभ मिलेगा, रुके हुए काम भी मिलेंगे, परिवार का साथ मिलेगा और शिक्षा के क्षेत्र में आर्थिक पक्ष को लेकर भी आप सहज और सुकून भरा वातावरण आप महसूस करेंगे। प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी के विद्यार्थियों को अच्छे फल प्राप्त होंगे 16 जनवरी के बाद। और स्कूल, यूनिवर्सिटी, कॉलेज में कोई दाखिला का मामला है उसमें भी आपको सफलता मिल जाएगी। तो 16 जनवरी से 31 जनवरी तक का समय एजुकेशन के हिसाब से ठीक रहेगा।
और एक जनवरी से पंद्रह जनवरी तक सफलता मिलेगी, लेकिन कड़ी मेहनत और परिश्रम का संकेत नजर आ रहा है। न मना रहे। अब मैं बात करूंगा मकर राशि वालों के लिए व्यवसाय, नौकरी और आर्थिक दृष्टिकोण से। मकर राशि वालों के लिए लग्नेश शनि इस महीने लगन भाव में स्वराशि मकर में विराजमान है और मकर में विराजमान शनि शश नामक पंच महापुरुष योग स्थापित कर रहे हैं लगन से, और ये फुल ऑफ अपॉर्चुनिटी का मौका कारोबार की दृष्टिकोण से दे रहे हैं कि कारोबार में फुल ऑफ अपॉर्चुनिटी आपको मिलेगी। व्यवसाय, कामकाज और नौकरी को लेकर अनावश्यक परेशानियां, उठापटक और कष्टों में राहत महसूस करेंगे। मेहनत है, परिश्रम है, लेकिन जो अनावश्यक परेशानियां थी, जो बाधाएं थी, जो रुकावट थी, उन सब में कमी आएगी और सफलता के स्रोत प्रारंभ होंगे। कारोबार के लिहाज से मकर राशि वालों के लिए अष्टमेश सूर्य का द्वादश भाव में होना इस बात का संकेत जरूर नजर आ रहा है कि थोड़ा खर्चा बढ़ सकता है, वाणी में थोड़ा सा संयम रखना पड़ेगा, जल्दबाजी से बचना होगा, लेकिन लेकिन आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा, इसमें कोई शक नहीं है, इसमें कोई शक नहीं। चौदह जनवरी के बाद सूर्य लगन भाव में गोचर करेंगे। लगन भाव में सूर्य और शनि की युति भी इस बात का संकेत है कि काम जरूर बनेंगे, लेकिन परिश्रम का संकेत है। थोड़ा सा आक्रामक व्यवहार पर अंकुश रखना होगा, क्योंकि आक्रामक व्यवहार की वजह से कार्य क्षेत्र में प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है, इसमें लापरवाही नहीं बरतनी। मकर राशि वालों के लिए जिस तरह के घर योगायोग है, मेहनत और परिश्रम के बल पर आपकी सफलता सुनिश्चित होगी और इस समय आपका जो सोशल सर्कल है वो आपको काफी सहयोगी बना रहेगा, जिससे आपको आर्थिक लाभ की प्राप्ति होगी। शनिदेव की दसम दृष्टि आजीविका के भाव पर है, कर्म स्थान पर है। कामकाज, व्यवसाय, नौकरी की स्थितियां आपके अनुकूल रहेगी और कैरियर और कारोबार में सफलता मिलेगी। शनिदेव लगन के साथ साथ दूसरे भाव के भी स्वामी हैं, तो बैंक बैलेंस भी आपका ठीक रहेगा, धन के मामलों में सफलता मिलेगी। आर्थिक दृष्टि से आप समृद्धिशाली बने रहेंगे। यहाँ एक बात ध्यान रखने वाली है कि बृहस्पति देव बारहवें भाव के स्वामी भी तो हैं, तो थोड़ा सा खर्चा भी है, खर्चों पर नियंत्रण रखना बहुत जरूरी है। आय और व्यय में तालमेल रखना बहुत जरूरी। तृतीय बृहस्पति होने से इस बात का संकेत है कि तीसरे भाव में, तीसरे भाव का स्वामी बृहस्पति है और तृतीय बृहस्पति होकर दूसरे भाव में विराजमान है और इसके साथ साथ बृहस्पति बारहवें घर का स्वामी भी है। बारहवें घर का स्वामी जब भी किसी भी भाव में बैठेगा तो उस भाव की हानि करेगा, तो थोड़ा खर्चा बढ़ाएगा। इस बात का ध्यान रखना, विशेष रूप से इस बात का ध्यान, अनावश्यक खर्चा हो सकता है। बृहस्पति की पंचम दशा छठे भाव पर पड़ रही है, तो ऋण संबंधी मसलों में थोड़ी सी राहत मिलेंगे और जो अनावश्यक कर्जा है उससे छुटकारा मिलेगा। पंचमे शुक्र बारहवें स्थान में बैठे हैं तो शेयर मार्केट को लेकर भी सफलता का संकेत नजर आ रहा है। इस समय आपको नया बिजनेस भी शुरू कर सकते हैं। विदेशी विदेश संबंधी मामलों में थोड़ी सी गति आएगी, क्योंकि राहु पंचम भाव में विराजमान है और उन, उनकी पंचम भाव में उपस्थिति विदेश के लिए अच्छा रास्ता बना रही। मंगल माह के प्रारंभ में ग्यारहवें भाव में अपनी राशि वृश्चिक में विराजमान रहेंगे और सप्तम दशि से पंचम भाव को देखेंगे।
और चौथी दृष्टि दूसरे भाव पे रहेगी और अष्टम दृष्टि छठे भाव पे रहेगी। मंगल की एकादश भाव में स्थिति आपके कार्य व्यवसाय के लिए एक मजबूत प्लेटफॉर्म बना रही है, जिसका लाभ आपको कार्य क्षेत्र में अवश्य मिलेगा। सुकेश मंगल के अपनी राशि में विराजमान होने से भौतिक सुख सुविधा में वृद्धि होगी, जमीन जायदाद संबंधी मसले हल होंगे, भूमि भवन का लाभ मिलेगा और प्रॉपर्टी से संबंधित कार्य में सफलता का संकेत नजर आ रहा है। हाँ, एक बात बहुत जरूरी है कि मंगल की अष्टम दृष्टि छठे भाव पर है, तो जो अनावश्यक बीमारियों को लेकर आप तनाव में थे उसमें कुछ राहत महसूस करेंगे। प्रतिस्पर्धा की भावना बढ़ेगी और प्रतिद्वंदियों पर जीत हासिल करने में आप सक्षम रहेंगे। 16 जनवरी के बाद मंगल बारहवें भाव में प्रवेश करेंगे, थोड़ा सा सावधानी का संकेत दे रहे हैं। आप बिजनेस के लिए जो भी प्लानिंग करना चाहते हैं उसे आप तीव्रता से निपटा लें। 16 जनवरी के बाद धन के लेन देन से थोड़ा दूर रहना होगा, व्यवसाय विस्तार से बचना होगा, ऐसा नक्षत्रों का संकेत है। अब मैं बात करूंगा सामाजिक और पारिवारिक स्थिति। सामाजिक और पारिवारिक दृष्टि से मकर राशि वालों के लिए जनवरी का महीना थोड़ा सा समझदारी से चलने का संकेत दे रहा है। यह अलग बात है कि लगन भाव में स्वयं शनिदेव विराजमान है, लेकिन उसके बावजूद भी स्वभाव में थोड़ा परिवर्तन आ सकता है। सामाजिक और पारिवारिक दायरे बदल सकते हैं। इस महीने आपको आलस्य और प्रमाद से दूर रहना पड़ेगा और दाम्पत्य संबंधों में दूरी नहीं बने इस पर विशेष काम करना होगा, क्योंकि नक्षत्र गणना इस बात का संकेत है कि जीवन साथी के साथ मनमुटाव हो सकता है, तालमेल में कमी हो सकती है, तो इस पर ध्यान देना बहुत जरूरी है। लेकिन जीवन साथी का सहयोग आपको जरूर मिलेगा और जीवन साथी के सहयोग से आर्थिक रूप से आप सुदृढ़ बनेंगे। 14 जनवरी को सूर्य और शनि और बुध के साथ लगन भाव में संचरण करने और तीनों ग्रहों की सप्तम भाव पर दृष्टि पारिवारिक माहौल, वैवाहिक जीवन की समस्याओं को थोड़ा सा उतार चढ़ाव का संकेत दे रहे हैं। यदि निजी रिश्तों को लेकर, पारिवारिक रिश्तों को लेकर थोड़ा सा संयम और धैर्य का परिचय देना पड़ेगा, क्योंकि इस समय बृहस्पति पारिवारिक रिश्तों को ज्यादा कुछ सपोर्ट नहीं कर पाएंगे। पारिवारिक स्थिति ठीक रहे, आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा। पंचम भाव में विराजमान राहु आपके निजी संबंधों को लेकर कुछ सहायक सिद्ध होंगे। यदि निजी संबंधों को लेकर निजी संबंध विवाह में परिवर्तित हो सकते हैं और निजी संबंधों में थोड़ी सी पारदर्शिता रखी और पवित्रता रखी तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। सूर्य और शनि की युति स्वभाव में थोड़ा परिवर्तन का संकेत दे रही, तो चिड़चिड़ापन नहीं आए, तलखी नहीं आए, इस बात पर ध्यान देना होगा। नमो नारायण। अब स्वास्थ्य की बात करते हैं। स्वास्थ्य के लिहाज से अष्टमे सूर्य की बारहवें भाव में उपस्थिति स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों का संकेत दे रही है। 14 जनवरी को सूर्य लगन भाव में गोचर करेंगे, उस समय स्वास्थ्य को लेकर स्थितियां थोड़ी नियंत्रण में रहेगी, परंतु 16 जनवरी बाद मंगल द्वादश भाव में आ जाने से परेशानियों का संकेत नजर आ रहा है, लापरवाही नहीं करें। क्या उपाय करें? भगवान श्री हरि विष्णु की उपासना जनवरी के महीने में आपको बहुत लाभ देगी। हर रोज घर में शुद्ध देसी घी का दीपक जलाइए, चंदन की धूप प्रज्वलित करें और आदित्य हृदय का पाठ करना शुभ रहेगा। रविवार दिन श्रद्धानुसार गुड़ और गेहूं का दान जरूरतमंद लोगों को करेंगे तो अच्छा रहेगा। मंगलवार के दिन हनुमान जी के श्री चरणों में शुद्ध देसी घी का दीपक जला और वहीं बैठकर संकट मोचन हनुमान अष्टक का एक पाठ करें, लाभ मिलेगा। गुरुवार दिन श्रद्धानुसार बेसन गाय को अपने हाथ से खिलाना बड़ा शुभ रहेगा। ये कुछ उपाय जरूर करिएगा, आपके लिए अच्छा रहेगा। पुनः मेरा निवेदन, कोई विवाद नहीं, कोई तर्क नहीं, कोई तनाव नहीं, ये मेरा ओपिनियन है, मेरा आंकलन है, अनुभव के आधार पर कहीं आपके काम आ जाए, ये मेरा सौभाग्य होगा। हाँ, मेरे से कोई भूल हो गई हो तो हाथ जोड़कर क्षमा प्रार्थी हूँ। आप सुखी रहें, स्वस्थ रहें और समृद्धिशील रहें। शनि भगवान के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए, जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहें, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं। ऐसा हृदय से आया, लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है। साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है, मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए, और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम, क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूँ कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो नारायण।